डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। बच्चों, जब हमारा देश आज़ाद हो गया था तो आज़ाद होने के साथ साथ ही ये बंट भी गया था। पाकिस्तान जो है इसका एक खंड बन गया और एक हिंदुस्तान जो पहले से था। तो जो पाकिस्तान में जितने भी हिंदू लोग थे उन्हें मार कर भगाया जाने लगा, उसे हिंदुस्तान भेजा जाने लगा। और कई सारे मुस्लिम जो थे, हमारा देश तो पहले ही धर्मनिरपेक्ष देश रहा है, तो मुस्लिम लोगों को यहाँ पे अपने इच्छानुसार रहने की अनुमति दी गई। जो रहना चाहे तो रह सकते हैं और जो जाना चाहे वो पाकिस्तान जा सकते हैं। इस तरह की बातें रखी गई। तो कई सारे लोग वहाँ के यहाँ आने लगे और यहाँ के लोग वहाँ जाने लगे। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या है। ये Class 5 का एसएसटी बुक है और चैप्टर 10 है। इस चैप्टर का नाम है स्वतंत्रभारतऔरविकासकीयोजनाएँ। तो जब हमारा देश आज़ाद हो गया तो ऐसी योजनाएँ बनाने जाने लगी कि हमारा देश आगे बढ़ सके, तरक्की कर सके। जो गरीबी फैली हुई थी, लोग समस्याओं से जूझ रहे थे, तो उसे किसी तरह से दूर किया जा सके। हम लोग चैप्टर को संक्षिप्त रूप में पढ़ लेते हैं, फिर इसको क्वेश्चन आंसर करेंगे। हमने पिछले अध्यायों में स्वतंत्रता आंदोलन की कहानी पढ़ी। देश को स्वतंत्र कराने के लिए आंदोलन, सत्याग्रह, प्रदर्शन हुए। तो इस तरह से कई सारे आंदोलन हुए देश को आज़ाद करने के लिए। समाज के जागरण का प्रयास किया। साहित्यकारों, पत्रकारों ने अपनी लेखनी द्वारा स्वतंत्रता आंदोलन को तीव्रता प्रदान की। विदेशों में जाकर आज़ाद हिंद सेना का गठन करके सुभाष चंद्र बोस व अन्य लोगों ने अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध किया और अपने देश का एक भाग अंडमान द्वीप समूह अंग्रेजों से मुक्त भी करा लिया। तो अंडमान द्वीप समूह जो है, अंडमान निकोबार, उसको सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद करवाया था। मुंबई में नौसेना तथा अनेक छावनियों में सेना ने विद्रोह कर दिया और अंग्रेज अधिकारियों का आदेश पालन करने से मना कर दिया। जब इस तरह की आंदोलन पूरे देश में फैलने लगा अंग्रेजों के खिलाफ, तो सेना में जो भी लोग थे उन लोगों ने भी सरकार के खिलाफ आवाज़ उठा दिया। उनकी, उनके ऑर्डर को मानने से वे इनकार कर दिए। आज़ाद हिंद के सैनिक अधिकारियों को पकड़ लिया गया। दिल्ली के लाल किले में उन पर मुकदमा चलाया गया। आज़ाद हिंद सेना सुभाष चंद्र बोस के द्वारा संगठित एक सैनिक संगठन था। तो उसके कई जो लीडर थे उसमें से कई सारे, तो उसको पकड़ के जो है अंग्रेज लोग जेल में बंद कर दिए। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने सैनिकों के वकील के नाते मुकदमा लड़ा। वे वकील थे, बैरिस्टर थे। भारी विरोध के कारण इन अधिकारियों को छोड़ना पड़ा। तो ऐसा स्थिति बनता गया कि ब्रिटिश सरकार के लिए भारत पर शासन बनाए रखना असंभव हो गया। और जैसे ही द्वितीय विश्व युद्ध 45 में समाप्त हुआ, 1945 में अंग्रेज़ों को उसमें पराजय मिली। इसलिए भारत को स्वतंत्र करने की वार्ता करने के लिए इंग्लैंड से सरकार के प्रतिनिधि भारत आए। वे हमेशा हर स्थिति में यही चाहते थे कि भारत पे शासन किया जा सके, लेकिन ऐसा मुमकिन उनके लिए अब नहीं था। तो अंत में क्या किए, मुस्लिमों को, मुस्लिम नेताओं को भड़का रखा था, उनको भड़का दिए और मुस्लिम लीग की एक संस्था मुसलमानों के द्वारा बनवा दिए। और उन लोगों को, जिसमें से एक मोहम्मद अली जिन्ना नाम करके एक नेता थे मुस्लिमों का, मुस्लिम लीग संस्थापक का, संस्था का, तो उनको जो है पाकिस्तान अपना एक अलग देश मांगने को उत्सुक कर दिए, उकसा दिए और अंततः जो है जब आज़ाद हुआ तो देश को बांटने के लिए उन लोग भयंकर दंगे प्रारंभ कर दिए, लूट पाट मार काट ऐसा कुछ करने लगे। तो गांधी जी और अन्य नेताओं ने बहुत प्रयत्न किए कि दंगे रुक जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अंततः जो है उन लोगों ने भारत और पाकिस्तान दो हिस्से बांट दिए। तो अंग्रेज जाते जाते भी हमारे देश को टुकड़े करके गए। हमारा देश खंडित हो गया, बंगाल का पूर्वी भाग पूर्वी पाकिस्तान बना, जो अब बांग्लादेश के नाम से स्वतंत्र हो गया है। पूर्वी पाकिस्तान पश्चिमी पाकिस्तान के नाम से पहले बना हुआ था, तो जिसमें से सिंधु, पश्चिमी पंजाब आदि पश्चिमी पाकिस्तान बन गए। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को अंग्रेजों ने देश का शासन भारतीय नेताओं को सौंप दिया और सबसे पहले जो है प्रधानमंत्री के रूप में पंडित जवाहरलाल नेहरू, उप प्रधानमंत्री एवं गृह मंत्री लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल बने। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बनाए गए। इस पूरे देश में खुशियों का लहर दौड़ गया, लोग मिठाइयाँ बांटने लगे, पटाखे जलाने लगे, क्योंकि देश आज़ाद हो गया था। कितनी कुर्बानियों के बाद देश आज़ाद हुआ था, इसीलिए खुशी भी उतनी ही गुनी बढ़ी हुई थी। हिंदुओं को खदेड़ा जाने लगा, पाकिस्तान से हिंदुओं को खदेड़ा जा रहा था। अंग्रेजी शासन तो समाप्त हो गया, परंतु भारत देश का सिंधु, बलूचिस्तान, आधा पंजाब, आधा बंगाल पाकिस्तान बना दिया गया। जहाँ वेदों की रचना हुई, गुरु नानक का जन्म हुआ, जहाँ सिकंदर सहित कितने ही आक्रांताओं ने मात खाई, वह पश्चिमोत्तर भारत का भाग हमसे अलग हो गया। इन सभी जगहों में वेदों की रचना वहीं हुआ था और गुरु नानक देव जी का जन्म भी पाकिस्तान में ही हुआ था, लेकिन फिर भी वो भाग जो है हमारे देश से अलग हो गया। भारत स्वतंत्र हुआ, अपना शासन आया। 1950 में अपना संविधान बनाया गया। सरदार पटेल के प्रयास से देश के लगभग 600 छोटे बड़े रियासतों का भारत गणराज्य में विलय हुआ। स्वतंत्र भारत में नई व्यवस्थाएं बनाई गई। तो अपने देश का शासन चलाने के लिए 1950 में हमारा अपना संविधान बना। अन्यथा हम लोग जब तक हमारा संविधान नहीं था, हम अंग्रेजी संविधान के अनुसार देश को शासित कर रहे थे। देश का जो स्वतंत्रता की कहानी है उसे हमें याद रखना है कि असंख्य वीर पुरुष, योद्धा, क्रांतिकारियों, नेताओं, इस तरह के सभी लोगों ने लगभग अपना सब कुछ गंवा दिया था देश को आज़ाद करने के लिए। स्वतंत्र भारत में विकास की योजनाएं, अब जब देश आज़ाद हो गया तो देश को आगे बढ़ाना था, विकसित करना था। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद देश के क्रमबद्ध विकास के लिए योजना बनाने का कार्य प्रारंभ हुआ। हमारे देश में प्राकृतिक साधनों की कमी नहीं थी, कमी आज भी नहीं है और योजनाएं आज भी बनती जा रही हैं। तो सबसे पहले जो योजना बनाया गया था उसे योजना आयोग का नाम दिया गया था। अब योजना आयोग का नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया है। 1914 ईस्वी में जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने थे, उसी समय से योजना आयोग को उसका नाम बदलकर नीति आयोग रख दिया गया।
जिसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। तो प्रधानमंत्री वही बनाते हैं योजना की कैसे क्या करना है और देश को आगे बढ़ाने के लिए कौन सा कदम उठाया जाए। प्रथम राष्ट्रीय योजना की घोषणा उन्नीस सौ इक्यावन में की गई। यह योजना पाँच वर्ष की अवधि के लिए थी। तो जितनी भी योजनाएँ पहले बनाए जाते थे वो पाँच वर्ष की अवधि के लिए बनाए जाते थे, इसीलिए इसे पंचवर्षीय योजना कहा जाता था। आज भी इस तरह की योजनाएँ बनाई जा रही है, उसका नाम नीति आयोग रखा गया है। अब तक ग्यारह पंचवर्षीय योजनाएँ पूरी हो चुकी हैं। इन योजनाओं में कृषि के विकास के समयबद्ध कार्यक्रम बनाए गए, भारी उद्योगों की स्थापना पर विशेष बल दिया गया। तो सबसे पहले जो है कृषि, क्योंकि कृषि हमारे देश की पहचान है, हमारा देश कृषि प्रधान देश कहलाता है, इसीलिए कहा गया है जय जवान जय किसान। तो उसमें किसान का अहम रोल है हमारे देश में। इन योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए सन उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास खंड बनाए गए, उनको विकास की प्राथमिक इकाई माना गया है। इन विकास खंडों के माध्यम से विकास के कार्यक्रम चलाए गए। विकास खंड का सबसे बड़ा अधिकारी खंड विकास अधिकारी होता है। विकास खंड का एक अधिकारी होता है जिस पर यह जिम्मेदारी रहता है कि किस तरह से कदम उठाए जाए और इस इन योजनाओं को पूरा किया जाए। कृषि के विकास के लिए सिंचाई के साधन बढ़ाए गए, अनेक घाटी परियोजनाएं प्रारंभ हुई, जिसमें से भाखड़ा, रिहंद, ये सब बड़े-बड़े डैम बनाए गए जिससे पानी को स्टोर करके रखा जा सके और सिंचाई के काम में, बिजली उत्पन्न करने के काम में लाया जा सके। पहली पंचवर्षीय योजना में कृषि विकास को मुख्य लक्ष्य बनाया गया। तो सबसे पहले कृषि के लिए लक्ष्य बनाया गया कि हमें अधिक से अधिक उत्पादन करना है कृषि क्षेत्र में। इसके बाद द्वितीय पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में भारी उद्योगों पर बल दिया गया। तो इसके लिए अगर कृषि को बढ़ावा देना है तो हमारे पास उतने बेहतर मशीन्स होने चाहिए जो ज़रूरी है खेतों में लगाया जा सके, इस तरह की चीज़ें। और देश को मजबूत बनाने के लिए कई जो है ऐसे शस्त्रों की आवश्यकता पड़ता है, तो उसके लिए भी लोहा इस्पात का उद्योग लगाया गया, जिसमें से जमशेदपुर टाटा में, उसके बाद भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला, इन सभी जगहों में लोहा इस्पात का बड़ा-बड़ा कारखाना बनाया गया। और कई सारे और चीज़ें बनाने के लिए जलयान हो गया, रेल इंजन हो गया, तो उसके लिए चितरंजन का रेल इंजन का कारखाना यहाँ पे जो है इंजन बनता है चितरंजन में। वाराणसी का रेल डीजल इंजन का कारखाना यहाँ पे है। पेराम्बूर का रेल डिब्बा बनाने का कारखाना यहाँ पे कोच बनाया जाता है, रेल डिब्बा बनाया जाता है। विशाखापट्टनम में जलयान शिप, शिप बनाया जाता है। बेंगलोर तथा कानपुर में वायुयान बनाने का कारखाना, मतलब यहाँ पे वायुयान हवाई जहाज़ बनाया जाता है। भोपाल तथा हरिद्वार में बिजली की भारी मशीनें बनाने का कारखाना। तो इन मशीनों को, क्योंकि बिजली से चलने वाली मशीनों को मशीनें ही मशीनें बना, मशीनों को बनाते हैं, इस तरह के मशीन बनाए जाते हैं। भारी मशीनें जो रहती है छोटे-छोटे मशीनों को वो तुरंत बना लेते हैं, कई लोगों के काम वो मशीन अकेले ही कर लेती है, इस तरह की मशीन बनाए गए। संचार साधनों में बहुत सुधार हुआ।
देश में 1.55 लाख से भी अधिक डाकघर है, टेलीफोन, मोबाइल फ़ोन, फैक्स जैसी अनेक सेवाएँ प्रचलित हैं। अभी टेक्नोलॉजी इतनी विकसित हो गई है कि हम लोग देख ही सकते हैं कि सभी के हाथों में मोबाइल हो गया है। क्षण भर में किसी से वीडियो कॉल कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं, बातें कर सकते हैं, इस तरह की व्यवस्था हो गई है। उसके बाद शिक्षा के क्षेत्र में कैसे विकास किया जाए इस पर ध्यान दिया गया और कई तकनीकें अपनाई गई। विश्वविद्यालयों की संख्या में अभूतपूर्व वृद्धि हुई, प्राथमिक एवं माध्यमिक विद्यालयों का जाल बिछा हुआ है। तो आज बहुत सारे स्कूल बनाए गए। पहले हम लोग जब पढ़ाई करते थे उस समय एक स्कूल जानते थे और बस वही स्कूल जानते थे। आज लगभग सभी लोगों को यह सिखाया जाता है कि कम से कम वह वे जो है कागज़ों पे अपना सिग्नेचर कर सके। परंतु इसके बाद भी अभी तक लगभग एक चौथाई जनसंख्या निरक्षर है। फिर भी अब जिनकी उम्र अधिक हो चुकी है अब वे पढ़ना लिखना नहीं सीख पाएंगे। उपयुक्त सभी प्रयासों के बाद भी समाज में वह प्रगति दिखाई नहीं देती जिसकी अपेक्षा थी। इसका मुख्य कारण जनसंख्या की वृद्धि है। स्वतंत्रता मिलने के समय हम 36 करोड़ थे, आज हम 1.25 अरब से भी अधिक हैं। हमारे देश की जनसंख्या इतनी तेज़ी से बढ़ी है कि सबके लिए सारा कुछ व्यवस्था कर पाना मुश्किल है। लेकिन फिर भी हमारे देश के सरकार प्रयासरत हैं, वे कोशिश कर रहे हैं कि सबको वैसी व्यवस्था दी जा सके जिसके वे हकदार हैं। विकास के विविध कार्यों से जिस खुशहाली की अनुभूति होनी चाहिए थी वह नहीं हो पाई है। इसका मुख्य कारण यही है। विकास की योजनाओं से जितनी प्रगति होती है उससे कहीं अधिक जनसंख्या की वृद्धि हो जाती है। विकास का समुचित लाभ तभी हो सकता है जब हम जनसंख्या वृद्धि पर उपयुक्त नियंत्रण लगाएं। तो यह बहुत ज़रूरी है कि जनसंख्या को नियंत्रित किया जाए, अन्यथा हमारा प्रयास विफल होता जाएगा। तो हम इस चीज़ को देख ही रहे हैं। अच्छे स्वास्थ्य के लिए सभी क्षेत्रों में चिकित्सा केंद्र खोले गए, आधुनिक उपकरणों से सुसज्जित अनेक विशाल चिकित्सा संस्थान चल रहे हैं, परंतु पूरी जनसंख्या की सुविधा की पूर्ति के लिए वे अपर्याप्त हैं। हमें अपने और देश के हित में विकास के कार्यक्रमों में सहयोग करना होगा। तो निश्चित रूप से हमें अपने देश को विकसित करने के लिए हमें कदम उठाना होगा, आम जनता को इसमें आगे आना होगा। जिस प्रकार से जनसंख्या विस्फोट हुई है तो उसके लिए हमें जागरूक होना होगा। सरकार कई बार हमें बतलाती है कि हम दो हमारे दो, लेकिन आज भी बहुत जगहों में इस बातों को मान्यता नहीं दी जाती है। तो हमें उसका कारण है शिक्षित अशिक्षित होना। तो शिक्षित परिवार के लोग ऐसा नहीं करते हैं। जनसंख्या अगर हम बढ़ाते हैं तो उसका परिणाम हमें भुगतना है, देश को भुगतना है, पूरे देश को भुगतना पड़ेगा। और यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। ये क्वेश्चन दिया हुआ है इस चैप्टर में, क्वेश्चन नंबर वन में, और क्वेश्चन नंबर टू में यहाँ पे दिया हुआ है निम्नलिखित वर्ष क्यों प्रसिद्ध हैं। तो 1947 1947 हमारा देश इस ईस्वी में आज़ाद हुआ था और 1950 तो इस ईस्वी में हमारा देश में नया संविधान लागू हुआ था। तो यहाँ पे हो सकता है आपको दिखाई ना दे, पेंसिल से लिखा हुआ है, मैं आपको इसका आंसर दे दूंगा। क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे आप देख लें, क्योंकि मैं इसका आंसर आगे नहीं दूंगा। और यहाँ पे जो दिया हुआ है वो बिल्कुल सही है। सारे देश में स्वतंत्रता के लिए आंदोलन खड़ा हो गया था, तो बिल्कुल सही है। भारत के लोगों की प्रार्थना स्वीकार कर ली गई, ये गलत है, तो यहाँ गलत लगा हुआ है। सेना में विद्रोह हो गया, तो ये सही है, सेना में विद्रोह हुआ था। देश का एक भाग स्वतंत्र हो गया था, तो देश का एक भाग स्वतंत्र हो गया था, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बारे में बतलाया जा रहा है। सारे देश में अंग्रेजों के विरुद्ध वातावरण बन गया था, तो ये भी बिल्कुल सही है, मतलब सिर्फ एक गलत है ख नंबर का, बाकी सब सही है। तो यहाँ पे चार नंबर का भी आंसर मैं नहीं दे रहा हूँ, आप यहाँ पे ही देख लें। यहाँ पे अंडमान निकोबार द्वीप को स्वतंत्र कराया सुभाष चंद्र बोस ने, यहाँ पे यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है सुभाष चंद्र बोस। आज़ाद हिंद सेना के अधिकारियों के मुकदमों के वकील बने पंडित नेहरू, यहाँ पे दिया हुआ है पंडित नेहरू फर्स्ट में। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, तो यहाँ पे दिया हुआ है ये, और ये बिल्कुल सही है। देश के विभाजन की मांग पूरी करवाने के लिए दंगे तक करवाए मोहम्मद अली जिन्ना, और ये दिया हुआ है मोहम्मद अली जिन्ना यहाँ पे, वे मुस्लिम लीग के संस्थापक थे, वे उन्होंने ही बनाया था। और स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री जिन्होंने लगभग 600 रियासतों छोटे राज्यों को भारत गणराज्य में मिलाया, तो उनका नाम है सरदार पटेल, यहाँ पे दिया हुआ है सरदार पटेल। ये हो गया कंप्लीट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव, इसका मैं आंसर आपको आगे भी दे दूंगा। यहाँ पे आप देख लीजिए, अंडमान निकोबार बंगाल की खाड़ी में द्वीप समूह, यह है मुस्लिम लीग एक संगठन है, तो एक मुस्लिम संगठन है। आज़ाद हिंद सेना सुभाष चंद्र बोस के द्वारा बनाया हुआ एक सैनिक संगठन। और यूनियन जैक, तो कई बार एग्जाम में इसको पूछा जाता है यूनियन जैक क्या है, तो ऐसे सिंपली समझ में नहीं आता यूनियन जैक क्या है, लेकिन यूनियन जैक ब्रिटिश झंडा को ही यूनियन जैक बोला जाता है। 1947 में कौन-कौन से भाग हमारे देश से अलग कर दिए गए लिखे। हमारे देश का सिंधु, बलूचिस्तान, आधा पंजाब, आधा बंगाल पाकिस्तान देश से अलग कर दिए गए, तो पाकिस्तान के रूप में अलग हुआ। तो इसका आंसर यहाँ पूरा सटीक नहीं है, इसका मैं आपको आंसर आगे बना के दे दूंगा। तो आइए मैं आपको इसका आंसर बना के देता हूँ। ये है चैप्टर टेन का क्वेश्चन आंसर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। हमारे देश के विकास के लिए गठित आयोग का पहले और अब नाम क्या है? स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद देश के विकास के लिए पहले गठित आयोग का नाम योजना आयोग था। 2014 में इसका नाम बदलकर नीति आयोग रख दिया गया। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई? प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन में प्रारंभ हुई। भारत की योजना को पंचवर्षीय योजना क्यों कहते हैं? भारत की योजनाएं पाँच वर्षों के लिए बनाई जाती है, अतः इसे पंचवर्षीय योजना कहते हैं। देश की प्रसिद्ध नदी घाटी योजनाओं में से दो नाम बताइए। देश की प्रसिद्ध नदी घाटी योजनाओं में से दो नाम है भाखड़ा और दामोदर। इस्पात के तीन विशाल कारखानों के स्थान बताइए। इस्पात के तीन विशाल कारखानों के स्थान हैं जमशेदपुर, दुर्गापुर और भिलाई। इस समय भारत की जनसंख्या कितनी है? इस समय भारत की जनसंख्या 1.25 अरब से भी अधिक है। हमारे देश में निरक्षरों का प्रतिशत कितना है? हमारे देश की 25% जनसंख्या निरक्षर है।
अब तक कितनी पंचवर्षीय योजनाएं पूरी हो चुकी है? अब तक 11 पंचवर्षीय योजनाएं पूरी हो चुकी है। विकास की प्राथमिक इकाई क्या है? सामुदायिक विकास खंड विकास की प्राथमिक इकाई है। क्वेश्चन नंबर टू में निम्नलिखित वर्ष क्यों प्रसिद्ध है? 1947, 1947 हमारा देश आज़ाद हुआ था। 1950 हमारे देश में अपना संविधान लागू हुआ था। और इसके आगे क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नांकित क्या है? अंडमान निकोबार, बंगाल की खाड़ी में द्वीपों का समूह, मुस्लिम लीग, मुस्लिमों का एक संगठन, आज़ाद हिंद सेना, सुभाष चंद्र बोस द्वारा बनाया गया एक सैनिक संगठन, यूनियन जैक, ब्रिटिश झंडा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, उन्नीस सौ सैंतालीस में कौन-कौन से भाग हमारे देश से अलग कर दिए गए लिखें। सिंधु, बलूचिस्तान, आधा पंजाब, आधा बंगाल हमारे देश से अलग कर दिए गए। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिन लोगों को इसकी आवश्यकता है उन लोगों तक पहुँच जाए। अगर आप हमारे चैनल में न्यू हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह का कई सारे चैप्टर के वीडियो हमारे चैनल में आते रहते हैं। तो इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।